मूवी की स्टार्टिंग में हम निधि नाम की एक लड़की को देखते हैं। वो एक पागलखाने में बंद होती है। तभी उसके पास एक नर्स आती है और उसे खाना खाने के लिए कहती है, लेकिन तभी नीली उस नर्स को एक लात आती है जिससे वह नर्स दूर जाकर गिर जाती है। इतने में सिक्योरिटी गार्ड्स वहां पहुंच जाते हैं और निधि को एक सेल में बंद कर देते हैं। फिर नीनी हमें बताती है वह भी कभी नॉर्मल हुआ करती थी। इसके बाद कहानी फ्लैशबैक में पहुंच जाती है। फिर हमें एक टाउन दिखाया जाता है। उस टाउन का नाम था डेविल्स कैटल। इस शहर का यह नाम एक झरने की वजह से पड़ा था। शहर में एक झरना ऐसा था जिसका पानी एक बड़े से गड्ढे में गिरता था, लेकिन फिर पानी उस गड्ढे से कहाँ जाता था यह किसी को भी नहीं मालूम था। नेक्स्ट सीन में हम जेनिफर नाम की एक लड़की को देखते हैं। वह अपने कॉलेज की सबसे ब्यूटीफुल लड़की थी, साथ ही वह कॉलेज की हेड चीयर लीडर भी होती है। वहीं हम जेनिफर की दोस्त निधि को भी देखते हैं। निधि जेनिफर से बिल्कुल अलग होती है। डीडी का एक बॉयफ्रेंड भी होता है, उसका नाम लव होता है। फिर एक दिन यूडी और उसका बॉयफ्रेंड गपागप करने का प्लान करते हैं। वहां जेसीबी की खुदाई शुरू करने ही वाला था, तभी वहां जेनिफर पहुंच जाती है और वह निधि को अपने साथ लेकर निकल जाती है। यह देखकर उसको बहुत बुरा लगता है। इसके बाद दोनों एक क्लब में आ जाते हैं। क्लब में जेनिफर निकोलाई से मिलती है। निकोलाई एक बैंड का लीड सिंगर होता है। फिर जेनिफर उसे ड्रिंक के लिए पूछती है। इस पर निकोलाई उसे हाँ कहता है। फिर जैसे ही जेनिफर ड्रिंक लेने के लिए वहां से जाती है, निकोलाई पीछे अपने दोस्तों से डीडी के साथ जबरदस्ती करने की बात करता है। डीडी उसकी इन सारी बातों को सुन लेती है। फिर निधि जेनिफर के पास आती है और उसे निकोलाई की सारी सच्चाई बताती है, लेकिन जेनिफर निधि की बातों पर यकीन नहीं करती है। फिर हम देखते हैं निकोलाई क्लब में अपना गाना गा रहा था, लेकिन तभी क्लब में आग लग जाती है जिससे वहां भगदड़ मच जाती है। फिर निधि जेनिफर को लेकर वॉशरूम में जाती है और दोनों वॉशरूम की खिड़की से बाहर निकल जाते हैं। बाहर निकलने के बाद दोनों देखते हैं क्लब कंप्लीटली जा चुका है और अंदर फंसे लोग अभी भी हेल्प के लिए चिल्ला रहे थे थे तभी वहां निकोलाई भी आ जाता है और वह जेनिफर को अपने साथ लेकर जाने लगता है। निधि उसे जाने से मना करती है, लेकिन जेनिफर निधि की बातों को इग्नोर कर देती है। फिर दोनों वैन में बैठकर वहां से निकल जाते हैं। इसके बाद निधि अपने घर आती है। घर आकर वह अपने बॉयफ्रेंड को फोन करती है। निधि को सारी बातें बता देती है। उसे डर था बोलो कहीं जेनिफर के साथ कुछ गलत ना कर दें। तभी निधि के दरवाजे पर खुद आए निधि डरते हुए दरवाजा खोल दी है, लेकिन वह देखती है वहां कोई नहीं था। फिर वो जैसे ही दरवाजा बंद करके ऊपर जाने लगती है, तभी उसे नीचे के कमरे से किसी की आवाज आती है। फिर डरते हुए उस रूम में जाती है। वह देखती है वहां जेनिफर खड़ी है और उसके पूरे बदन पर खून लगा हुआ था। इसके बाद जेनिफर ऊपर आकर स्विच खोलती है और वहां से कच्चा मांस निकालकर खाने लगती है। यह देखकर निधि बहुत डर जाती है और वह जेनिफर से बात करने का ट्राई करती है, लेकिन जेनिफर वहां बहुत ही अजीब टाइप की आवाज़ निकालने लगती है। तभी जेनिफर के मुंह से कुछ काला लिक्विड निकलने लगता है। इसके बाद जेनिफर वहां से चली जाती है। नेचर कॉलेज में निधि जेनिफर के बारे में ही सोच रही थी, तभी वहां जेनिफर आ जाती है। वह बिल्कुल ठीक लग रही थी। वहां एडी जेनिफर से कल रात के बारे में पूछ ही रही थी, तभी वहां प्रोफेसर पहुंच जाते हैं और पिछली रात क्लब में मरे हुए लोगों के बारे में बात करने लगते हैं। जेनिफर प्रोफेसर की इन बातों को सुनकर हंसने लगती है। जेनिफर का यह बिहेवियर दीदी को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। दूसरी ओर हम कॉलेज के फुटबॉल कैप्टन मुंडो को देखते हैं। तभी जेनिफर वहां पर आती है और गौड़ को किस करने लगती है। तभी गौतम यह नोटिस करता है जेनिफर के आंखों का कलर चेंज हो रहा है। यह देखकर गौतम डर जाता है और वहां से भागने का ट्राई करता है, लेकिन उसी टाइम जेनिफर गौतम पर अटैक कर देती है और उसे मारकर खा जाती है। दूसरी ओर हम निधि को देखते हैं, वह अपने बॉयफ्रेंड के साथ होती है, लेकिन तभी उसे वहां पर जेनिफर दिखाई देती है। जेनिफर को देखकर निधि बहुत डर जाती है और उठकर वहां से भाग जाती है। निधि कार ड्राइव करके अपने घर जा रही थी, लेकिन तभी रास्ते में उसे जेनिफर दिखाई देती है और जेनिफर उसके कार के ऊपर जम कर जाती है। यह सब देखकर निधि भी बहुत डर जाती है और वह घर आकर रोने लगती है। इसके बाद निधि जैसे ही अपने रूम में जाती है, वो देखती है जेनिफर वहीं पर है। फिर जेनिफर निधि के करीब आती है और उसे सिड्यूस करने का ट्राई करती है। इसके बाद दोनों किस करना शुरू कर देते हैं, लेकिन डीडी को बिना बैठकर मैच खेलना अच्छा नहीं लगता है, इसलिए वो जेनिफर को आगे बढ़ने से रोक देती है। इसके बाद जेनिफर निधि को उस रात के बारे में बताती है जिस रात क्लब में आग लगी थी। यहाँ हमें मालूम होता है उस रात निकोलाय और उसका ग्रुप जेनिफर को लेकर उसी झरने के पास गया था और वो लोग सक्सेस पाने के लिए वहां पर जेनिफर की बलि देने वाले थे। फिर वहां निकोलाई जेनिफर से पूछता है, क्या तुम वर्जिन हो? यहाँ जेनिफर बहुत डरी होती है, इसलिए वो झूठ कहती है कि वो वर्जिन है। इसके बाद निकोलाई जेनिफर की बलि चढ़ जाता है और फिर उसे उसी झरने में फेंक देता है। यहाँ निकोलाई ने तो अपना काम पूरा कर दिया था और उसे लगने लगा था कि अब उसका बैंड सक्सेस कर जाएगा। यहाँ निकोलाई की प्रोसेस में एक कमी थी और वो कमी थी जेनिफर का वर्जिन ना होना, और इसी वजह से जेनिफर वापस जिंदा हो जाती है और उसमें शैतानी ताकतें आ जाती हैं। निधि को ये सब बताते हुए जेनिफर अपने हाथ में एक कट लगा दी है जो कि अपने आप ठीक हो जाता है। ये सब देखकर निधि बहुत डर जाती है और वो जेनिफर को वहां से जाने के लिए कहती है।
फिर जेनिफर भी खिड़की से कूदकर चली जाती है। इसके बाद मेडी एक लाइब्रेरी में जाती है। वहां वो यह पता लगाने का ट्राई करती है कि जेनिफर के साथ क्या हो रहा है। कई किताबें पढ़ने के बाद निधि को ये मालूम चलता है निकोलाई और उसके ग्रुप ने जेनिफर को वर्जिन समझकर उसकी बलि चढ़ा दी, लेकिन जेनिफर के बॉडी पर शैतान ने कब्जा कर लिया है और इसी वजह से उसके अंदर शैतानी ताकतें आ गई है। यहाँ पर निधि को यह भी मालूम होता है कि अगर जेनिफर को जवान और सुंदर रहना है तो उसे इंसानों को मारकर खाते रहना होगा और जेनिफर को मारने का एक ही तरीका है और वो है उसके दिल पर वार करना। अब निधि को ये डर लगने लगा था कि कहीं जेनिफर उसके बॉयफ्रेंड को भी ना मार दे। इसके बाद लेडी अपने बॉयफ्रेंड के पास जाती है और उससे ब्रेकअप कर लेती है। साथ ही वह उसे जेनिफर के बारे में भी बताती है कि जेनिफर अब एक डेविल बन गई है, लेकिन निधि का बॉयफ्रेंड उसकी बातों पर यकीन नहीं करता है और वहां से चला जाता है। उसी रात कॉलेज में डांस पार्टी होती है। निधि भी उस पार्टी में आती है। दोस्ती और हम डांस को देखते हैं। वो पैदल ही पार्टी में जा रहा था, तभी रास्ते में उसे जेनिफर मिलती है और वो डॉग से निधि की बुराई करती है। जेनिफर डर से कहती है, बचपन में बहुत सारे प्लेयर्स ने डी के बीच में मैच खेला। यह सुनकर डफ काफी सैड हो जाता है, लेकिन तभी जेनिफर उसे सेड्यूस करने लगती है। फिर वह उसके साथ मैच खेलने के लिए उसे जंगल में लेकर जाती है। वहीं पार्टी में निधि को ऐसा फील होता है जैसे जेनिफर डफ के साथ कुछ गलत करने वाली है, इसलिए वो पार्टी से बाहर आ जाती है और बाहर आकर डफ को ढूंढने लगती है। दूसरी ओर जेनिफर और डफ बिल्कुल अकेले होते हैं। वहां डफ जेनिफर से कहता है वो अभी निधि से प्यार करता है। इस बात से गुस्सा होकर जेनिफर डफ को धक्का दे देती है और उसे मारने के लिए उसके पास आने लगती है, लेकिन तभी निधि वहां पहुंच जाती है। इसके बाद जेनिफर उन दोनों को ही मारने का प्लान करती है। फिर लड़ाई के दौरान डफ की मौत हो जाती है। इसके बाद जेनिफर वहां से भाग जाती है। डफ की मौत से निधि को बहुत दुख होता है, लेकिन अगले ही पल निधि जेनिफर के घर पर पहुंच जाती है और वहां पहुंचते ही वो उस पर हमला कर देती है। फिर यहाँ दोनों में लड़ाई होती है। यहाँ जेनिफर निधि के कंधे पर काट लेती है, लेकिन निधि जेनिफर के दिल में चाकू से वार करने में कामयाब हो जाती है और फिर निधि जेनिफर को मार देती है। लेकिन तभी वहां जेनिफर की मॉम पहुंच जाती है और वो एडी को जेनिफर का खून करते हुए देख लेती है। फिर जेनिफर के खून के जुर्म में निधि को एक मेंटल हॉस्पिटल भेज दिया जाता है और कहानी फिर से प्रेजेंट में आ जाती है। फिर हम देखते हैं लड़ाई के दौरान जब जेनिफर ने डीडी के कंधे पर काटा था, जिससे डीडी के अंदर भी वो सारी शैतानी ताकत आ जाती है। इसके बाद निधि जेल को तोड़कर वहां से भाग जाती है। भागकर वो सीधा उस झरने के पास पहुंचती है जहां जेनिफर की बलि दी गई थी। सीधा मूवी का सीन देखते ही यहां हमें पता चलता है निकोलाई और उसका ग्रुप काफी फेमस हो गया है, लेकिन कुछ ही दिनों के अंदर उस बैंड के सारे लोग मारे जाते हैं। सीसीटीवी फुटेज से हमें यह मालूम चल रहे निधि ने ही जेनिफर का बदला लेने के लिए उन सारे लोगों को मार डाला है और यही मूवी खत्म हो जाती है।